हेलो दोस्तों, welcome to MathisEasy. आज की वीडियो में हम सीखेंगे decimal to binary conversion and binary to decimal conversion. तो दोस्तों ये टॉपिक बहुत ही आसान होता है, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको कि डेसिमल नंबर क्या होता है और बाइनरी नंबर क्या होता है। तो डेसिमल नंबर जो होता है, जो हम नंबर पढ़ते हैं one two three four five nine तक, ये डेसिमल नंबर होता है और इसे हम ब्रैकेट में लिख करके यहाँ पे टेन लिख देते हैं। ठीक है, टेन का मतलब होता है बेस टेन। और जो बाइनरी नंबर होता है वो नंबर होते हैं, उसमें दो ही नंबर होता है, जीरो होता है और वन होता है। उसको हम ब्रैकेट में लिख के यहाँ पे दो लगा देते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं कितने आसान तरीके से मैं आपको बताता हूँ। तो जब अगर कोई संख्या डेसिमल में है, उसे बाइनरी में करना है, तो हमें क्या करना होता है, दो से भाग देनी होती है। जो उसका शेष बचता है उसे साइड में लिखते जाते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम करते हैं। तो सबसे पहले हम पैंतीस लिख लेंगे। अब इसमें हमें दो से भाग करनी है। ठीक है, तो दो से भाग करेंगे, कितनी बार जाएगी भाग, दो एक कम दो, दो सत्ते चौदह, और इसमें सत्रह बार जाएगी, एक शेष बचेगा। ठीक है, फिर दो से भाग करेंगे तो दो बटे सोलह, एक शेष बचेगा। फिर दो से भाग करेंगे, दो चौको आठ, यहाँ पे जीरो शेष बचेगा। जो भी शेष बचेगा, या जीरो बचे या वन बचे, वो हमें लिखने हैं। ठीक है, फिर दो से भाग करेंगे तो दो दूना चार, यहाँ पे जीरो बचेगा। फिर दो से भाग करेंगे तो दो एक कम दो, यहाँ पे जीरो शेष बचेगा। फिर दो से भाग ले जाएंगे तो भाग नहीं जाएगी, यहाँ पे जीरो बार जाएगी, शेष एक बचेगा। अब क्या करना होता है, अब जितने भी शेष बचे हैं, ठीक है, नीचे से लेकर के इस दिशा में, ऊपर की दिशा में हमें नीचे से लेके ऊपर तक लिखना है। सबसे नीचे क्या है, एक है, फिर जीरो है, फिर जीरो है, फिर जीरो है, फिर वन है, फिर वन है। ठीक है, अब इसको ऐसे ब्रैकेट लगा दीजिए और यहाँ पे दो लिख दीजिए। तो इस तरीके से जो हमारा decimal to binary conversion आएगा यही आ जाएगा, यही हमारा आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों देखिए, हमने कितने आसान तरीके से आपको बताया कि किसी भी डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में आप बदल सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आप कोई भी संख्या हो आप उसे आसानी से निकाल सकते हैं। तो अब हम सीखेंगे बाइनरी से डेसिमल में कैसे निकालते हैं। तो दोस्तों मैं पहले आपको ट्रिक से बताता हूँ, ठीक है, फिर उसके बाद आपको बेसिक नियम से बताऊंगा। तो ट्रिक अगर आप सीख गए ना तो आप चुटकी में निकाल लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसे लिखेंगे यहाँ पे, ये नंबर जो दिया हुआ है binary one zero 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 one one, ठीक है। अब क्या करना होता है, अब आप इसके नीचे ना एक से स्टार्ट करिए और दो उसका डबल डबल करते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक नंबर लिख लिया, फिर यहाँ पे दो लिख लिया, दो का दूना क्या हो जाएगा, चार होगा, चार का दूना आठ होगा, आठ का दूना सोलह होगा, सोलह का दूना बत्तीस होगा, ठीक है। अब क्या करना है, अब देखिए यहाँ पे एक है तो एक के नीचे हमें बत्तीस लिखना है, प्लस साइन करना है। अब यहाँ पे जीरो लिखा है, सोलह के ऊपर देखिए यहाँ जीरो लिखा है ना, तो यहाँ पे जीरो लिखना है, प्लस जीरो प्लस, देखिए जहां जहां जीरो है वहां वहां पे प्लस करना है, जीरो लिखना है प्लस करके, ठीक है। और जहां पे वन वन है वहां पे वो संख्या लिख देनी है, तो यहाँ पे टू लिख देंगे, यहाँ पे वन लिख देंगे। अब इनको जोड़ लीजिए, तो यहाँ पे बत्तीस है, बत्तीस दो चौंतीस एक पैंतीस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पैंतीस आ जाएगा। इसको हम लिखेंगे ऐसे पैंतीस और इसको ब्रैकेट में लिख करके यहाँ पे बेस टेन लिख देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम किसी भी बाइनरी संख्या को डेसिमल में निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका होता है, ठीक है। अब आइए एक, एक क्वेश्चन और देखते हैं। तो क्वेश्चन है one one zero one one, ठीक है, ये बाइनरी में दिया हुआ है, इसे हमें डेसिमल में करना है। तो मैंने आपको बताया कि यहाँ से स्टार्ट करते हैं, तो पहले एक लिखते हैं, फिर दो लिखते हैं, दो का दूना क्या हो गया, चार हो गया, चार का दूना आठ हो गया, आठ का दूना सोलह हो गया, ठीक है। यहाँ पांच नंबर दिए हुए हैं, ठीक है, तो यहाँ पे पांच बार ही लिखना है। अब जहां जहां पे वन वन है उन संख्याओं को जोड़ते जाना है, और जहां पे जीरो लिखा, जीरो है वहां पे, वहां पे जीरो लिखेंगे, ठीक है। तो सोलह प्लस आठ प्लस चार के जगह पे देखिए जीरो है तो जीरो लिखेंगे, प्लस दो प्लस वन। अब इनको हम जोड़ लेंगे तो सोलह आठ चौबीस हो गया, चौबीस दो छब्बीस एक सत्ताईस हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको अब आइए नियम बता देता हूं कैसे होता है ये, ठीक है। तो हमें क्या करना होता है, किसी भी बाइनरी को डेसिमल में बदलने के लिए हमें ऐसे लिखना होता है, ठीक है, दो के घात जीरो, दो के घात वन, ठीक है, या टू के पावर ज़ीरो, टू के पावर वन, टू के पावर टू, टू के पावर थ्री, टू के पावर फोर, ठीक है, इस तरीके से लिखना होता है। अब क्या करना होता है, अब देखिए जैसे ये बाइनरी संख्या है वन वन जीरो वन वन, ठीक है, तो यहाँ पे लिख लीजिए, यहाँ पे वन वन जीरो वन वन, ठीक। अब क्या करना होता है, जहां जहां पे वन है, ठीक है, जहां पे वन लिखा हुआ है वहां पे ये संख्याएं आप लिखते जाइए और प्लस करते जाइए। तो यहाँ पे वन है तो यहाँ टू के पावर फोर, टू के पावर फोर लिख लीजिए, फिर प्लस यहाँ भी इसके भी टू के पावर थ्री है, टू के पावर थ्री लिख लीजिए, प्लस अब यहाँ पे जीरो है टू के पावर टू के जगह पे, तो यहाँ पे जीरो लिख लीजिए, प्लस फिर यहाँ पे वन के जगह पे टू के पावर वन है, टू के पावर वन लिख लीजिए, फिर प्लस यहाँ पे टू के पावर जीरो है, टू के पावर जीरो लिख लीजिए। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो टू के पावर फोर की वैल्यू क्या होती है, सिक्सटीन होती है, प्लस टू के पावर थ्री की वैल्यू क्या होती है, एट होती है, प्लस जीरो प्लस टू के पावर वन की वैल्यू टू होती है, प्लस टू के पावर जीरो की वैल्यू वन होती है। अब इनको आप जोड़ेंगे तो सोलह आठ चौबीस दो छब्बीस एक सत्ताईस होती है, ठीक है। और ये ऐसा क्यों हो रहा है, इसको हमें करना क्या होता है कि जैसे हमने टू के पावर फोर लिखा, यानी हम इसका वन में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जैसे ऐसे वन इंटू टू के पावर फोर, ऐसे यहाँ भी हो रहा है, ठीक है। यहाँ भी हम टू के पावर थ्री को वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और जीरो से जब मल्टीप्लाई करेंगे टू के पावर टू को तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से हम किसी भी नंबर को बाइनरी से डेसिमल में और डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.